भारत माता की उत्राखन के लोक प्रिय युवा मुख्यमंत्री भाई पुश्कर्शी धामी जी केंद्रिय मंत्री स्रिय अजय भड़ जी पुर्व मुख्यमंत्री रमेश पोखरियाल निशंग जी राज्य भारती जनता पार्टी के अध्यक्षर महेंद्र भड़ जी उत्राखन सरकार के मंत्री सभी सांसत विधायक अन्य महानुभाव और देव भुमी के मेरे प्यारे परिवार जनों आप सभी को प्रणाम आज तो उत्राखन ने कमाल कर दिये साहिद ऐसा द्रश्य देखने का सोभाग्य शाहिद ही पहले किसी को मिला हो आज सुबेजे में उत्राखन में जहां गया अद्भूत प्यार अपार आशिर्वार ऐसा लग रहा था जिसनेह की गंगा बह रही है आध्यात्मा और अप्रतीम शौर्य की इस धराका मैं बंदन करता हूं बीर माताओं को विशेस रुप से बंदन करता हूं जब बद्रिनाथ धाम में जय बद्री विशाल का उद्वोस होता है तो गड़वाल राइपल्स के वीरों का जोश बढ़ जाता है जब गंगोली हाट के काली का मंदिर की गंटियां जय महा काली के जयकारों से गुंजती है तो कुमाव रेजिमेंट के विरों में अदम में साहत का संचार होने लगता है यहां मानसखंड में बागेश्वर बैजिनाथ नंदा देवी गोलु देवता उन्रागिरी कसार देवी केची धाम कटार माल नाना कमता रिठा सहीब अन गिनत अन गिनत देव स्थलों की स्रंखला का बैभाव हमारे पास बहुत बड़ी विरासत है रास्ट रक्षा और आस्था की इस सिर्थ भूमी पर मैं जब जब आया हूं जब भी आपका स्मरण किया है मैं धन्य हो जाता हूं मेरे परिवार जनो यहां आने से पहले मुझे पार्वतिकुन और जोगेश्वर धाम में पूजा अर्चना करने का सौभाज मिला मैंने हर देश वासी के अच्छे स्वास और विश्षीद भारत के संकल्प को मजबूत करने के लिए और मेरे उत्तरखन के सारे सपने सारे संकल्प पूरे हो इसलिए आशिरवाद मांगा है कुछी देर पहले मेरी मुलाकात हमारी सीमा के प्रहर्यों हमारे जमानों के साथ भी हुई है मुझे स्थानिय कला और स्वयम सहायता समोगों से जुड़ी हमारे सभी बहने भाई उनसे भी मिलने का मोका मिला ज्यानी भारत की संस्कृति भारत की सुरक्षा भारत की सम्रति से जुड़े हुए इन तीनों स्वरूप में इस प्रकार से मेरी ये नए प्रकार की यात्रा भी जुड़ गई है सभी के दर्शन एक साथ हो गए उत्तरा खंड का ये सामर्त्य अद्भूत है अतुल्निय है इसलिए मेरा विश्वास है और ये विश्वास मैंने बाबा के दार के चरणों में बैठ करके व्यक्त किया था मेरा विश्वास है कि ये दसक उत्तरा खंड का दसक होने वाला है और आज मैं आदी कैलास के चरणों में बैठ करके आया हूँ मेरे उस विश्वास को फिर एक बार दोहराता हूँ उत्तरा खंड विकास की नई उचाईब पर पहुँचे आप लोगों का जीवन आसान हो इसके लिए हमारी सरकार पूरी इमामदारी से पूरे समर्पन भाव से और एक की लक्ष लेकर के आज काम कर रही है अभी यहां चार हजार करोड रुपिये से अधिक के विकास कारियों का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है एक ही कारिकम में चार हजार करोड रुपिये मेरे उत्राघं के भाई भैंद आप तलपुना कर सकते हैं मैं आप सभी को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मेरे परिवार जनो मेरे लिए ना तो ये रास्ते नए हैं और नहीं आप सभी साथी नए हैं उत्राघं में अपने पन की अनुभूती हमेशा मेरे साथ रहती है और मैं देखता हूँ कि आप भी अपने पन के उसी हक के साथ उसी आत्मियता से मुझसे जुड़े रहते हैं अनेक साथी उत्राखन के दूर सुदुर गाओं के भी मुझे चिठी लिखते हैं हर अच्छे बुरे वक्त पर साथ खड़े रहते हैं परिवार में कोई नए महमान का जन्म हुआओ तो भी मुझे खबर बेटते हैं बेटी पड़ाई में कहीं आगे बड़ी हो तो भी चिठी लिखते हैं याने जैसे पूरे उत्राखन परिवार का मैं एक सदस्य हूँ वैसे उत्राखन मुझसे जुड़ गया है देश जब कोई बड़ी उपलब्दी हासिल करता है तब भी आप खुशी साजा करते हैं कुछ सुधार की गुंजाईश अगर कहीं दिखती हैं तो वो भी आप मुझे बताने में कभी पीछे नहीं रहतें हाली में देश ने लोग सभा और विदान सभा में महिलाओं के लिए प्रतिशत शीटे आरक्षित करने का बहुत बड़ा एतिहासिक फैसला लिया है कि पीस तीस चानिस चानिस साल से लटका हुआ का आपका भाई ये आपका बेटा कर पाया है कि और मज़ा देखिए उस दवरान भी मुझे यहां की बहनों ने बहुत सारी चिठिया बेड़ी है मेरे परिवार जनों आप सभी के आशिरवात से आज भारत विकास की नई बुलंदी की तरब बढ़ रहा है पूरी दुनिया में भारत और भारतियों का गवरवगान हो रहा है हो रहा है ना हो रहा है ना पूरी दुनिया में भारत का डंका भज रहा है ना एक समय था चारों तरब निराशा का माहोल था पूरा देश जैसे मानो निराशा में डूब गया था तब हम लोग हर मंदिर में जाकर यही कामना करते थे कि भारत जल्द से जल्द मुश्किलों से बहार निकले हर भारत यह सोचता था कि हजारों करोड के गोटालों से देश को मुक्ति मिले सबकी कामना थी कि भारत का यस्वड़े आप देखिए चुनोतियों से गीरी दुनिया में दुनिया का हाल आप देख रहे हैं चुनोतियों से गीरी दुनिया में भारत की आवाज कितनी बुलंद होती जा रही है अभी कुछ सब्ता पहले ही G20 का इतना बड़ा शानदार आयोजन हुआ उसमें भी आपने देखा कि कैसे दुनिया ने हम भारतियों का लोहा माना है आप मुझे बताईए जब दुनिया भारत का गवरवगान करती है जब दुनिया में भारत का डंका बचता है आप बताएंगे जब आप देंगे मैं पूछू जब आप देंगे जब दुनिया में भारत का नामूचा होता है आपको अच्छा लगता है पूरी ताकत से बताईए आपको अच्छा लगता है जब बारत दुनिया को दिशा दिखाता है तो आपको अच्छा लगता है ये सब किस ने किया है ये सब किस ने किया है ये मोदी ने नहीं किया है ये सब कोट आप मेरे परिवार जनों ने किया है इसका यश आप सब जनता जनादन को जाता है क्यों याद रखिए क्यों क्योंकि आपने तीस साल के बाद दिल्ली में स्थीर और मजबूत सरकार बना कर मुझे आपकी सेवा करने का मोका दिया आपके भोट की तांकत है जब मैं दुनिया के बड़े बड़े लोगों से हात मिलाता हूँ न आपने देखा होगा अच्छे अच्छों से हो रहा है मामला लेकिन जब मैं हाथ मिलाता हूँ न तो बराबरा आख में मिलाता हूँ और जब मेरी तरफ वो देखते हैं न तो मुझे नहीं देखते हैं 140 करोड हिंदुस्तानियों को देखते हैं मेरे परिवार जनों दूर सुदूर पहड़ों पर देश के कौने कौने में जो लोग रहते हैं हमने उनकी भी चिंता की इसलिए सिर्फ पांच वर्ष महीं देश में साड़े तेरा करोड गरीबी से बहार आए साड़े तेरा करोड लोग यह आकड़ा याद रखोगे आकड़ा याद रखोगे कितने कितने साड़े तेरा करोड लोग गरीबी से बहार पांच साल में आना ये अपने आप में दुनिया अच्रज कर रही है ये शाणे तेरा करोड लोग कौन है इन मैसेज बहुत सारे लोग आपकी तरह ही पाणों में रहने वाले हैं सुदूर इलाकों में रहते हैं ये साड़े तेरा करूड लोग इस बात का उधारण है कि भारत अपनी गरीबी मिटा सकता है साथियों पहले नारा दिया जाता था गरीबी हटाओ मतलब आप हटाओ उन्होंने कह दिया गरीबी हटाओ मोदी कह रहा है हम मिलकर के गरीबी हटाके रहेंगे हम उनर्शिप लेते हैं जिम्मेवारी लेते हैं और जीजान से जुड़ जाते हैं कि आज हर खत्र हर मैदान में हमारा तिरंगा उंचे से उंचा लहरा रहा है हमारा चंद्रयान ये चंद्रयान जहां पहुंचा है जहां दुनिया का कोई भी देश नहीं पहुंच पाया और भारत ने जहां अपना चंद्रयान गया है उस्थान को नाम दिया है शीवशक्ति मेरे उत्राखन के लोग ये शीवशक्ति की विचार से आप खुश है और नहीं है आपका मन आनंदित हो गया और नहीं हो गया याने बहां भी मेरे उत्राखन की पहचान पहुंच गई शीवारे शक्ति का ये योग क्या मतलब होता है ये हमें उत्राखन में सिखाने की जरूरत नहीं यहां तो डगर डगर पर साख्षा दिखता है साथियों स्पेस में ही नहीं स्पोर्ट्स में भी भारत का दम आज दुनिया देख रही है हाल में एशियाई खेल समाप्त हुए है इसमें भारत ने इतियात के सारे रेकॉर्ड तोड़ दिये है पहली बार भारत के खिलाडियों ने सेंचुरी लगाई सो से ज्यादा मेडल जितने का रेकॉर्ड बनाया और आप जरा जोर से ताली बजाना एशियन गेम्स में एशियन गेम्स में उत्राखन के भी आठ बेटे बेटियां अपना दम खम दिखाने गए थे और इसमें हमारे लक्ष सेंद की इस तीम ने भी मेडल जिता और बनाया का तारिया की होकी तीम ने भी शांदार मेडल देश को दिया है एक काम करेंगे यह उत्राखन के बच्चों ने कमाल की है एक काम करेंगे करेंगे अपना मोबाइल फोन बाहर निकालिए मोबाइल निकाल करके उसके फ्लैस चालू करिए और उन सब को ये खिलाडियों का अभिनंदर कीजिये अपना फ्लैस लाइट करके सब अपना मोबाइल फोन निकालके फ्लैस लाइट करके शाबाश यह हमारे उत्राखन के बच्चों का अभिवादन है हमारे खिलाड़ियों का अभिवादन है कि मैं फिर से एक बार कि देव भूमी के मेरे इन युवा बेटे बेटियों को इन खिलाड़ियों को फिर से अपनी बदाई देता हो और आपने भियाद एक नया रंग भर दिया कि साथियों कि बैठिये कि बहुत आबारियों में आपका भारत के खिलाड़ी कि देश दुनिया में अपना पर्चम लहराए इसके लिए सरकार कि खिलाड़ियों की पूरी मदद कर रही है कि खिलाड़ियों के खाने पिने से लेकर आधोनिक ट्रेनिंग तक सरकार करोड़ों रुपिये खर्च कर रही है यह तो सही है लेकिन एक उल्टा भी चल रहा है सरकार तो कर रही है लिए कि लक्ष का जो परिवार है और लक्ष जो है वो मुझे हमेशा जब विजय होता है तो आपकी बाल बीठाई लेकर गयाता है खिलाड़ियों को बहुत दूर नहीं जाना पड़े इसके लिए सरकार जगह जगह खेल के मैदान भी बनवा रही है आज ही हल्दवानी में फोकी ग्राउंड और रुद्रपुर में वेलो ड्रॉम स्टेडियम का भी सलान्याज हुआ है मेरे नहुजवानों ताली बजाई ये आपका काम हो रहा है इसका अब मेरे उत्राखन के युवाओं को मिलेगा मैं धामी जी और उनकी पूरी टिम को भी बहुत-बहुत बदाई भी देता हूँ बहुत-बहुत शुपकामनाई भी दूँगा जो राष्टिय खेलों की तैयारी में पूरे जोस से जुटी हुई है बहुत-बहुत मेरे परिवार जो उत्तराखन के हर गाओं में देश के रक्षक है यहां की वीर माताओं ने वीर पुत्रों को जन्म दिया है जो मेरे देश की रक्षा कर रहे हैं वन रेंग वन पैंशन के उनकी दसकों पुरानी मांग को हमारी ही सरकार ने पुरा किया अब तक वन रेंग वन पैंशन के तहरत 70,000 करोड रुपिये उससे भी ज़्यादा हमारी सरकार ने पूर्वस सैनिकों को दिये है इसका लाप उत्राखन के भी 75,000 से ज़्यादा पूर्वस सैनिकों के परिवारों को मिला है हमारी सरकार की बहूत बड़ी प्राथविक्ता बॉर्डर एरियाज में विकास की भी है आज बॉर्डर एरियाज में सुविदाओं का निर्मान बहुत तेजगती से हो रहा है आप सोत रहे हूंगे कि आप पी क्या गल्ती थी ये काम पहले की सरकारों ने क्यों नहीं किया गल्ती आप भी नहीं थी पहले की सरकारों ने इस डर से border area का अविकात नहीं किया कि कहीं दुस्मन इसका फाज़ा उठा कर अंदर ना आ जाए बताईए क्या तर्क देते थे आज का नया भरत पहले की सरकारों की डरी हुई सोच को पीछे छोड़ कर आगे बढ़ रहे हैं कि नहम डरते हैं नहम डराते हैं भारत की पूरी सिवा उस पर हम आधुनिक सडके बना रहे हैं सुरंगे बना रहे हैं पूल बना रहे हैं बी तेन नव वर्सों में सिर्फ बॉर्डर एरियाज में ही चार हजार दो सो किलोमेटर से ज्यादा लंबी सडके बनाई गई हैं हमने बॉर्डर के किनारे करीब डाई सो बड़े पूल और बाई सुरंगे भी बनाई हैं आज भी इस कार कम में अनेक नए पूलों के लिए सलान्यास हुआ हैं अब तो हम बॉर्डर तक ट्रेनों को भी लेकर आने की तैयारी कर रहे हैं इस बदली हुई सोच का लाब उत्रा खंड को भी मिलने जा रहा है मेरे परिवार जनो पहले सीमा वर्ती छेत्रों को सीमा वर्ती गावों को देश का अन्तिम गाव माना जाता था जो अन्तिम है विकास के मामले में उसका नंबर भी आखर में ही आता था यह भी एक पुरानी सोच थी हमने सीमा वर्ती गावों को अन्तिम नहीं बलकि देश के पहले गाव के रुप में विक्सित करना शुरू किया है वाइपरेंट विलेज प्रोग्राम के तहट ऐसे ही सीमा वर्ती गावों का विकास किया जा रहा है हमारी कोशिच यही है कि यहां से जो लोग पलायन करके गए हैं वो फिर लोटके आ जाएं हम चाहते हैं इन गावों में परियटन मड़े तिर्थी आत्रा का विस्तार हो मेरे परिवार जनो एक पुरानी कहावत है कि पहाड का पानी और पहाड की जवानी पहाड के काम नहीं आती मैंने संकल्प लिया है कि मैं इस अवधारना को भी बदल कर रखूंगा आपने भी देखा है कि अतीत की गलत नीत्यों के कारण उत्रा खंड के अने एक गाव विरान हो गए सड़क बिजली पानी पड़ाई दवाई कमाई हर चीज का अभाव के कारण लोगों को अपना घर छोड़ना पड़ा है अब सित्यां बदल रही है जैसे जैसे उत्राखंड में नई अवसर बन रहे हैं नई सुविदाय बन रही हैं वैसे वैसे अनेक साथ ही गाव लोटने लगे हैं बिजली के प्रोजेक्ट्स पर अस्पतालों पर स्कूल कॉलेजों पर मोबाईल फोन के टावर पर इतना बड़ा निवेश किया जा रहा है आज भी यहां इन से जुड़े हुए कई प्रोजेक्ट्स शुरी हुए हैं यहां सेब के बागान और फल सब्जियों के लिए बहुत संभावना आए हैं अब जब यहां सडके बन रही हैं पानी पहुत रहा है तो मेरे किसान भाई बहन भी प्रोटसाईत हो रहे हैं आज जो पॉली हाउस बनाने और सेब के बाग विश्तित करने की योजना भी शुरू हुई है इन योजनाओं पर ग्यारा सो करोड रुपिये खर्च होने वाले हैं इतना सारा पैसा उत्राखन के हमारे चोटे चोटे किसानों का जीवन बहतर बनाने के लिए खर्च किया जा रहा है पी-म किसान सम्मान निति के तहद भी उत्राखन के किसानों को अपतार दो हजार दो सो करोड रुपिये अधिक मिल चुके हैं साथियों यहां तो मोटा अनाज स्री अन्न भी अनेक बीडियों से उगाया जाता है मैं जब आपके बीच में रहा करता था बहुत समय काता है आपके बीच में तब गर गर में मोटा अनाज भी खूप खाया जाता था अब केंद्र सरकार इस मोटे अनाज को स्री अन्न को दुनिया के कौने कौने तक पहुंचाना चाहती है इसके लिए देश भन में अभ्यान शुरू किया गया है इनका भी बहुत बड़ा फाइदा हमारे उत्राखन के छोटे किसानों को मिलने जा रहा है मेरे परिवार जनों हमारी सरकार माता और बहनों के हर मुश्केल हर अस्विदा को दूर करने के लिए प्रतिबद्ध है इसलिए हमारी सरकार ने गरीब बहनों को पक्का घर दिया हमने बहनों बेटियों को सौचाले बना कर दिया गैस कनेक्शन दिये बैंक में खाता खुलवाया मुपत इलाज जोत किया मुपत राशन आज भी चल रहा है ताकि गरीब का घर का चूला जलता रहे हर गर जल योजना के तहट उत्रा खण में 11 लाग परिवारों की बैनों को पाइप से पानी की सुविजा मिल रही है अब बैनों के लिए एक और काम किया जा रहा है इस साल लाल के लिए से मैंने महिला स्वयम सहायता समूओं को ड्रोम देने की गोशना की है ड्रोन के माध्यम से खेतों में दवा, खाद, बीज ऐसे अनेक काम किये जा सकेंगे अब तो ऐसे ड्रोन भी बनाए जा रहे हैं कि फल सब्जियों को निकट की सब्जी मंडी तक पहुचा सकेंगे पहाड में ड्रोन से दवाओं की डिलिवरी भी तेजी से करा सकें यानि महिला स्वयम सहायता समूओं को मिलने वाले ये ड्रोन उत्राखन को अधुरित्ता की नहीं उचाई पर ले जाने वाले मेरे परिवार जनो उत्राखन के तो गाउं गाउं में गंगा है गंगोतरी है यहां के हिम्शिकरों में सिविजी और नंदा बिराजते हैं उत्राखन के मेले काउथिक थाल गीत संगीत खान पान अपनी विशिष्ट पहचान रखते हैं पांडवनुत छोलियानुत मांगल गीत फुल्देई हरेला बगवाल और रम्मान जैसे सांस्क्रिती आयोजन से यह धर्ती सम्रुद्ध है लोग जीवन के स्वाद रोट अर्से जंगोरे की खीर कफली पकोड़े रायता अलमोडा की बाल मिठाई सिग्योरी इनका स्वाद कौन भूल सकता है और यह जो काली गंगा की भूमी है उस भूमी से तो मेरा नाता भी बहुत रहा है यहां चमपावस्तित आजबाइद आस्रम भी उससे भी मेरा गैरा सबंद रहा है वो मेरी जिन्दिकी काई कालखंड था मेरी कितनी ही यादे यहां के इच इच जमीन पर पड़ी हुई है इस बार बहुत इच्छा थी कि मैं इस दैविये परिसर्थ ज्यादा समय विताओं लेकिन कल लिल्ली में जी ट्वेंटी से जुड़ा एक बड़ा सम्मेलन है सारे दुनिया के पार्लामेंट के जो स्पीकर है जी ट्वेंटी के उनका एक बहुत बड़ा समीट है और इस वज़े से मैं अद्वईत आस्रम चंपावत नहीं जा पा रहा हुए मेरी स्वर से कामना है कि मुझे जल्द ट्रूप ही इस आस्रम में आने का फीर एक बार मोका मिले इक मेरे परिवार जनों उत्राखण में परियतन और तीस ह्यात्रा के विकात से जुड़े डबल इंजिन सरकार के प्रयास अब रंग ला रहे हैं इस वरस्ज़्ट में चार धाम यात्रा के लिए आने वाले सद्द चुके हैं बाबा केदार के आशिरवाद से केदार नादाम के पुननिर्मान से जुड़ा पहला चरण पुरा हो चुका है स्रीप बद्रिनाद दाम में भी सैंक्रों करोड रुप्यों की लागत से अनेक काम हो रहे हैं केदारनाद दाम और स्रीहमकुन साहप में रोप्य का भी काम पूरा होते ही दिव्यांग और बुजूर्ग तिर्थियात्रियों को बहुत सुविदा होने वाली है हमारी सरकार केदारखंड के साथ साथ और मैं आज इसलिए आया हूं मुझे मानसखंड को भी उस उचाई फिर लेज़े डाला है केदारखंड और मानसखंड की कनेक्टिविटी पर भी हम बहुत बल दे रहें जो लोग केदारखंड बद्रखंड दाम जाते हैं वे जोगेश्वरधाम आधी कैलास और ओम परवद भी आसानी से आ सके यह प्रियास किया जा रहा है आज जो यह मानसखंड मंदीर माला मिशन शुरू हुआ है उससे भी कुमाव का नेक मंदिरों तक आना जाना आसान होगा मेरा अनुभव कहता है कि जो लोग बद्रखंड और केदारखंड आते हैं वे भविष्च में इस और जरूर आएंगे उनको इसी खेत्र का पता नहीं है और आज जुरूर वीडियो जब टीवी पर देखेंगे ना यह मोधी चक्कर काट के आया है आप देख लेना हर एक को करेगा यहार कुट्तों होगा और आप तैयारी करो यात्रियों की संग्या बढ़ने वाली है मेरा मानस खंड धम धम होने वाला है साथियों उत्राखंड की बढ़ती हुई कनेक्टिविटी यहां के विकास को नई उचाई पर ले जाने वाली है चार दाम महा परियोजना से आल वेदर रोड से आपको बहुत सुविदा हुई है रिसिकेज कन प्रयाग रेल पर योजना पूरी होने के बाद तो पूरे ख्षेत्र का काया कल्प हो जाएगा इस पूरे ख्षेत्र में उडान योजना के तहत सस्ती हवाई सेवाओं का भी विस्तार किया जा रहा है आज ही यहां बागेश्वर से कनाली चिना तक गंगोली हाट से अलमोडा तक और टनकपुर घाट से पिथोरा घाट तक की सडकों का काम शुरू हुआ है इससे सामान ने जनको सुविधा के साथ साथ परियटन से कमाई के आउसर भी बढ़ेंगे मुझे खुशी है कि हाँ कि सरकार होमस्टे को प्रोच्षान दे रही है परियटन तो एक ऐसा सेक्टर है जहां सबसे अधिक रोजगार है और कम से कम पूझी लगती है आने वाले समय में तो तूरिजम सेक्टर का बहुत अधिक विस्तार होने वाला है क्योंकि पूरी दुनिया आज भारत आना चाहती है भारत को देखना चाहती है भारत को जनना चाहती है और जो भारत को देखना चाहता है वो उत्तराखन आये बिना बारत को देखना उसका पूरा नहीं हो सकता मेरे परिवार जनों बीते समय में उत्राखंट जिस तरह प्राकृतिक आपदाओं से गिरा रहा उससे भी मैं भली भाती परिचीत हूँ हमने अपने बहुत से स्वजन खोए है प्राकृतिक आपदाओं से निपटे के लिए अपनी तैयारियों को हमें बहतर करते रहना ही है और हम करते रहेंगे इसके लिए आने वाले चार-पास सालों में उत्राखंट में चार हजार करोर रुपे खर्च किये जाएंगे उत्राखंट में ऐसी सुविदाओं का निर्मार किया जाएगा जिससे आपदा की स्थिति में राहत और बचाओं का काम तेजी से हो सके मेरे परिवार जनों यह भारत का अमृत काल है यह अमृत काल देश के हर खेत्र हर वर्क को सुविदा सम्मान और समृति से जोड़ने का काल है मुझे पुरा विश्वाद है कि बाबा केदार और बजरी विशाल के असिरवाद से आधी कैलास के असिरवाद से हम अपने संकल्पों को तेजी से सिद्ध कर पाएंगे एक बार फिर इतना प्यार देने के लिए साथ किलोमेटर मैं मैं सच मुझ मैं मेरे पास वर्ण कर लिए के लिए शब्द नहीं है मैं हैली कप्र से निकला साथ किलोमेटर यहां आया और आने में भी देर इसले हुई साथ किलोमेटर दोनों तरफ वो हुमन चेन नहीं थी हुमन बॉल थी ऐसी भीड लगी थी और जैसे परिवार में कोई अवसर हो वैसे उत्सव के कपड़े पहन कर सुब प्रसंग के कपड़े पहन करके मंगल वाता वरण में माताओं के हाथ में आरती फूलों के गुलवत्ते आशिरवात देने से वे रुकते नहीं थे यह मेरे लिए बड़ी बावुक्षण थी मैं आज पिथोरागड को और पिथोरागड जिलिये के सब लोगों को इस पूरे खंड को मेरा मानस खंड उसने आज जो प्यार बर्चाया है उससा दिखाया है मैं शत शत नमन करता हूं आपका भार व्यक्त अगरता हूं एक बार फिर आप सभी को बहुत बहुत शुब कामना है मेरे साथ बोलिए दोनों हाथ ओपर करके पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद